चलिए आगे बढ़ेंगे एर इंडिया की फ्लाइट में बम की खबर आ रही है सामने मुंबई से न्यू यॉक जा रही थी फ्लाइट दिली एरपोर्ट पर लेंड किया गया विमान यातिरियों को सुरक्षित बाहर निकाला गया है एक बड़ी खबार एर इंडिया की फ्लाइट में बम की खबर सामने आई है मुंबई से न्यू यॉक जा रही थी ये फ्लाइट दिली एरपोर्ट पर लेंड किया गया विमान यातिरियों को सुरक्षित बाहर निकाला गया तो जैसे ही विमान में बम की खबर मिली आसपास हड़कम मच गया और अपवतादे की यातिरियों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है जैसे ही दिली एरपोर्ट पर ये विमान लेंड किया उसके बाद यातिरियों को बाहर निकाले एक्स्क्लूसिफ तस्वीर आप देख रहे हैं जी राजस्तान पर मुंबई से न्यू यॉक जा रही थी ये फ्लाइट तब ये सूचना मिली हमारे साथ प्रमोट शर्मा दिली से जुड़ गया है मारे सेयोगी जाधा जानकारी के लिसी दारू करेंगे प्रमोट एर इंडिया की फ्लाइट में बं की खबर मिल रही है क्या जानकारी इसको लेकर अभी तक सुरक्षित निकाल गया है यात्रियों को बाहर पूरी तलाशी जो है वो विमान की ली गई थी लेकिन कुछ भी तंदिग्द नहीं मिला है लेकिन जो प्रोटोकॉल होता है उसके हिसाब से पूरी पूरी चानवीन की गई थी और उसके बाद अभी तक इसमें यह साफ नहीं हो पाया कि यह जो जो बंकी सूचना थी यह किसने दी ती कुल जो दोस्तों उन्तालीस पैसेंजर जो है वो फ्लाइट के अंदर मौजूद थे उन्हें रख्षित अभार निखालने के बाद तराशी ली गई तो संदिक चीज कुछ नहीं मिली और इसको जल्दी जो है पुलीस से होक्सौल के तौर पर जो है डिकलेर कर देगी और फ्लाइट जो है वो उसको क्लियर कर दिया गया है पूरी जाच के बाद कि उसके अंदर कोई भी ऐसी संद और जब सर्च किया गया तो कोई बाम नहीं मिला है हालांकि ये बात जो है वो जूटी निकली लेकिन बाम का फ्लाइट मे होना अपने आप में सबको डराने वाली बात थी सबके लिए डराने वाली खबर थी लेकिन सभिस यात्री जो थे उस फ्लाइट में सभी को बाहर निकाल लिया गया है।